साथियों नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे आपके कंप्यूटर में डेट और टाइम से रिलेटेड चीज़ें और भी बहुत सारी चीज़ें जो हम आपके विंडोज़ से सेट विंडोज़ में सेटिंग से रिलेटेड हैं। आज हम उन टॉपिक्स पर बात करेंगे। वीडियो को बिना स्किप किए पूरा वीडियो ज़रूर देखें जिससे आपको पूरा नॉलेज मिल पाए। जिससे हम आपको सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे आप डेट और टाइम की सेटिंग कैसे करें। तो आप नीचे देखें, यहाँ पे डेट और टाइम दिख रहा है। चाहे आप इस पर राइट क्लिक करके एडजस्ट डेट एंड टाइम कर लें या आप चले आए कंट्रोल पैनल में। अगर आपको कंट्रोल पैनल नहीं दिखाई पड़ रहा है तो आप क्या करें, कुछ लोगों को इशू होता है कि वो कहते हैं कि सर कंट्रोल पैनल नहीं दिखाई दे रहा है, कंट्रोल पैनल कैसे लाएं। तो कंट्रोल पैनल अगर है तब तो ठीक है, और अगर ये नहीं दिख रहा है तो आप क्या करें, अगर आप windows10, windows7 या windows11 में काम कर रहे हैं तो आप ब्लैंक एरिया पर माउस का राइट बटन क्लिक करें। जब आप ब्लैंक एरिया पर माउस का राइट बटन क्लिक करते हैं तो वहां पे आपको एक ऑप्शन मिलता है पर्सनलाइज, सबसे लास्ट ऑप्शन होगा। जैसा कि अभी यहाँ पे मैं इस वक्त windows11 में हूँ। और कभी-कभी एक कंफ्यूजन ये भी होता है कि हम कौन से विंडोज में काम कर रहे हैं, how to solve. तो क्या करें, आप डेस्कटॉप पे जो कंप्यूटर का आइकन है इस पे क्लिक करके प्रॉपर्टीज में चले जाएं। प्रॉपर्टीज में जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखें नीचे की तरफ स्क्रॉल करके देखेंगे तो इस तरीके से लिखा होगा विंडोज एडिशन। एडिशन आपको बता देगा कि 10 है या 11 है, क्या है। तो हम यहाँ पे बात करते हैं कि यहाँ पे आप किस तरह से बहुत ही आसानी के साथ अपने कंप्यूटर में कंट्रोल पैनल ला सकते हैं। अगर आप windows 7, windows 10, windows 11 या किसी में भी काम कर रहे हैं तो आप उस कैसे कंट्रोल पैनल लाएं। कंट्रोल पैनल लाने के लिए अगर आपके डेस्कटॉप पे कंट्रोल पैनल नहीं दिखाई दे रहा है, अगर दिख रहा है तब तो ठीक है, नहीं दिखाई दे रहा है तो विंडो की के साथ आप आर की को दबाएं। विंडो की के साथ आर की को दबा प्रेस करने के बाद आप यहाँ पे लिख दें कंट्रोल। बहुत ही आसान तरीका है। कंट्रोल लिखकर जैसे ही आप ओके करते हैं तो आप देखें तो आपके सामने कंट्रोल पैनल ओपन हो गया। अगर आपका कंट्रोल पैनल कैटेगरी व्यू में है तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। इसको आप क्या करिए, कैटेगरी व्यू पे क्लिक करके लार्ज आइकन कर लीजिए तो आपके सामने इस तरीके से हो जाएगा। अब अगर आप डेट और टाइम की सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे डेट एंड टाइम पर क्लिक करें और डेट एंड टाइम में आप देखें तो आपके सामने कुछ इस तरीके से विंडो खुल जाएगा। यहाँ से आप टाइम जोन को चेंज कर सकते हैं, जो भी टाइम जोन आप चाहते हैं वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। टाइम चेंज करना है तो चेंज डेट एंड टाइम पर क्लिक करें। यहाँ से आप टाइम और डेट और मंथ, ए, ए एम पी एम, ये सारी चीज़ें आप एक एक करके चेंज करके आप ओके कर लें।
और अगर आप यहाँ से चाहते हैं इंटरनेट टाइम, अगर आप टाइम नहीं सेट करना चाहते, आपने यहाँ से टाइम जोन दे रखा है और आप चाहते हैं कि ऑटोमेटिक इंटरनेट टाइम एडजस्ट कर ले, तो आप इंटरनेट टाइम पे चले आए, चेंज सेटिंग पे चले आए। अब यहाँ पे अपडेट करके ओके कर दें और आपके कंप्यूटर में डेट और टाइम ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी बता रखा है कि आप जैसे यहाँ पे ए एम पी एम दिख रहा है, अगर आपके कंप्यूटर में नहीं दिख रहा है तो आप उसको भी ओपन कर सकते हैं। उसकी सेटिंग भी मैंने पिछले वीडियो में बना रखी है। अगर आपको वीडियो नहीं मिल रहा है तो मैं इस वीडियो के लिंक में और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, जहां से आप उसको ओपन करके देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे बात करेंगे आपको माउस सेकंड माउस सेटिंग के विषय में। ये है माउस सेटिंग। कंट्रोल पैनल में आने के बाद आप देखें माउस पर स्विच प्राइमरी एंड सेकेंडरी, जो काम माउस की लेफ्ट बटन से हो रहा है वो राइट से हो, जो राइट से हो रहा है ये लेफ्ट से हो। तो इसके लिए आप स्विच प्राइमरी एंड सेकेंडरी पर क्लिक करेंगे तो लेफ्ट और राइट का काम होगा। दूसरा है double click speed. Double click speed क्या होता है, जैसे आप, मैं इसको मिनिमाइज करके दिखाता हूं, जैसे ये folder है या दिस पीसी है तो इस पर हम दो बार जल्दी जल्दी क्लिक करते हैं। हम इस स्पीड को और स्लो करना चाहते हैं कि अगर हम धीरे धीरे भी क्लिक कर दें तो भी ओपन हो जाए। तो ये मैंने वन टाइम क्लिक किया, देन वन टाइम क्लिक किया तो भी ओपन हो गया। और अगर इस स्पीड को बढ़ा दें तो बढ़ाने के बाद क्या होगा, आप इसको दो बार जल्दी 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 जितना जल्दी जल्दी क्लिक करेंगे उसके बाद ही ये ओपन होगा। ये बहुत ही आसान है। अच्छा, दूसरा यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा क्लिक लॉक। क्लिक लॉक क्या होता है, जैसे आप इस विंडो को ड्रैग करके यहाँ पे ऐसे छोड़ दिए माउस, तो देखिए ये आराम से मूव होके छूट गया। यहाँ पे टर्न ऑन क्लिक लॉक पे आप क्लिक करें, अब आप इसको अप्लाई करें। अब आप जैसे इस पे दो बार क्लिक करके एक बार घसीटते हैं, अब आपको क्लिक करने की जरूरत नहीं, अब आप सिर्फ माउस को घुमाएं और ये ऑटोमेटिक लॉक हो गया है, ऑटोमेटिक मूव होगा। तो ये तरीका है बहुत आसान। अब अप्लाई कर दें इसको, जो सेटिंग आपने कर रखी है वो सेट हो जाएगा। दूसरा यहाँ पे पॉइंटर, माउस पॉइंटर कैसे दिखाई पड़े, यहाँ से आप माउस पॉइंटर चेंज कर सकते हैं। मैंने एक वीडियो में बता, बता रखा है कि माउस पॉइंटर में आप एप्पल बनाना या अदर फ्रूट्स या और भी कोई शेप कैसे लगाएं। जैसे यहाँ पे माउस पॉइंटर का नॉर्मल शेप आप देख लें, ऐसा दिख रहा है। इसको, इसके शेप को बदलना है तो यहाँ पे नॉर्मल सेलेक्ट पे जाएं, ब्राउज पर जाएं और यहाँ से कौन सा एरो आप लेना चाहते हैं वो एरो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। आ, हम पेन पेन लेना चाहते हैं तो यहाँ से हमने पेन ले लिया, ओपन करते हैं, अप्लाई कर देते हैं और अब देखें तो ये आपका माउस पॉइंटर पेन हो गया। अगेन आप इसको नॉर्मल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आके क्लिक करें और इसको नन कर दें और अप्लाई कर दें और ये फिर से नॉर्मल हो गया। अगर हम स्पीड, माउस पॉइंटर की स्पीड को स्लो या फास्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप यहीं से कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि माउस आपका चले तो कुछ इस तरीके से दिखाई दे, आप देख लें, तो इस स्पीड को भी आप मेंटेन कर सकते हैं और इसको भी आप व्यवस्थित कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है।
ये तो था mouse की सेटिंग। और हम यहाँ पे आपको बताते हैं, अगर आप कोई folder बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएं। folder बनाने के लिए आपको क्या करना है, ब्लैंक एरिया पर राइट क्लिक करना है, जहां पे folder बनाना है, न्यू पे जाना है और folder पे क्लिक कर देना है। ये folder बन गया। अब यहाँ पे folder का आप कोई नाम देना चाहते हैं, आप नाम दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे नाम दे दिया सचिन। तो अब हम क्या करते हैं, इस नाम को अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो इस पर राइट क्लिक करके रीनेम कर देंगे। राइट क्लिक करिए, राइट क्लिक करके यहाँ पे रीनेम ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करके इस पे आप कोई दूसरा नाम दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे दे दिया सचिन पटेल, तो ये यहाँ पे एक नाम हो गया। अब अगर आप इस folder के icon को चेंज करना चाहते हैं तो राइट क्लिक करिए, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा प्रॉपर्टीज। राइट क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है प्रॉपर्टीज। अगेन मैं दिखाता हूँ, folder के icon पे right click and then click properties, या आप folder पे क्लिक करके अल्टर के साथ इंटर की को भी प्रेस करते हैं तो भी आपके सामने प्रॉपर्टीज ओपन हो जाता है। यहाँ आप कस्टमाइज पे क्लिक करके चेंज icon पे क्लिक करके folder के लिए जो भी आप icon चाहते हैं उस icon पर आप mouse क्लिक करें और ओके बटन पे क्लिक कर दें। अब आप देखेंगे तो आपके folder का icon चेंज हो चुका है इस तरीके से। दोस्तों इस तरीके से बहुत सारी सेटिंग्स और बहुत सारी नई नई टिप्स मैं आपको देता रहूंगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि उनको भी ये नॉलेज मिल पाए। दोस्तों thank you so much video को अंत तक देखने के लिए।